हेई फूरी के वेटकम बैक टूदू की रसुई है और आलम इस में बनाने जा रहे हूं फिश करिए तो चले देखते हैं इसे बनाने के लिए मैंने कौन-कौन से इंग्रेटिट्स लिए हुए हैं यहाँ फिश को मारिनेट करने के लिए मैंने लिया हुआ है एक किलो फिश इस फिश को मैंने दोकर साफ कर लिया था नमक के पानी से 1 tablespoon oil, 1 tablespoon lal mirch powder, 1 teaspoon healthy powder, salt as per taste, 1 and 1 half teaspoon jeera powder, 2 and 1 half tablespoon ginger, garlic and green chili paste, 2 tablespoon dhania powder, 2 tablespoon lemon juice. अब हम इन सभी चीज़ों को इसमें डाल कर फिश को मारिनेट कर लेंगे. lemon juice, coriander powder, namak, red chili powder, cumin powder, haldi powder, ginger garlic chili paste, oil, gravy के लिए मैंने यहाँ लिया हुआ है, onion tomato paste, मैंने यहाँ दो बड़े आकार के tomato and दो बड़े आकार के onion लिये हुए हैं, जिसे मैंने roughly chopped करके, 1 tablespoon oil में भून लिया था और फिर उसे ठंडा करके यह पेस्ट बनाया है, salt as per taste, 2 tablespoon कसूरी मेथी, 1 and half teaspoon गरम मसाला पाउडर, 1 teaspoon जिंजर गालिक चिली पेस्ट, 1 teaspoon चिली पाउडर, 2 teaspoon चाट मसाला पाउडर, 4 tablespoon oil, हम एने फिश को मारिनेट करके रख दिया है, अब हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए ठक कर रख देते हैं और उसके बार फ्राइ कर लेंगे, फिश को मारिनेट किये हुए 20 मिनट हो चुके हैं, और मैंने कडाही में तेल भी गरम कर लिया है, अब मैं इसे फ्राइ कर लेती हूँ, इन फिश को मैंने सुनेहरा होने तक फ्राइ करके प्लेट में निकाल लिया है, इसी तरह हम बाकी सभी फिशेस को फ्राइ करके निकाल लेंगे, मैंने एक दूसरे पैन में तेल डालकर गरम कर लिया है, और मैं ग्रेवी की तयारी कर लेती हूँ, तेल गरम हो चुका है, अब हम इसमें अनियन टमैटो का ये पेस्ट डालकर, चार से पांच मिनट के लिए मध्यम आज पर पका लेते हैं, साथ ही साथ हम इसमें जिंजर गालिक चिली पेस्ट, चिली पाउडर, गरम मसाला पाउडर, और नमक, ये भी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, मसालों ने तेल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है, अब हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल लेते हैं और दो मिनट चलाकर इसमें पानी डाल देते हैं, मसाले और प्यास टमाटर अच्छे से भून चुके थे इसलिए मैंने इसमें करम पानी मिक्स कर दिया है पानी में उबाल आ गया है अब हम इसमें फ्राइ किये हुए फिश को डाल लेते हैं फिश एड़ करने के बाद इसमें ये चाट मसाला पाउडर और कसूरी मेथी भी डाल देती हूं और वापिस दो से तीन मिनिट के लिए ढख कर धीमी आज पर पकने देती हूं और फिर ग्यास बंद कर दूँगे दो से तीन मिनिट हो चुके हैं अब मैं ग्यास बंद करके इस फिश ग्रेवी को इक बरतन में निकाल कर सर्फ कर लेती हूं और आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी और आप में इसे एक पर अपनी के सोज में बनाने की जरूर कोशिश करोगे